Hello Friends, आज की वीडियो में हम emergency planning and mitigation chapter को पढ़ेंगे, जिसमें हमारे क्वेश्चंस होंगे what is emergency यानी इमरजेंसी क्या है, फिर है types of emergency यानी इमरजेंसी कितने प्रकार के होते हैं, और आखिरी है what is emergency planning यानी इमरजेंसी प्लानिंग क्या है। आइए फ्रेंड्स देखते हैं अपनी पहली question, what is emergency. Friends emergency तो समझते तो होंगे आप सभी, इमरजेंसी मतलब आपातकाल, बट आपसे अगर कोई पूछे तो इसे डिफाइन कैसे करेंगे। आइए देखते हैं एक सिंपल सा definition. Emergency is a sudden और unexpected situation that has potential to cause serious injuries, loss of life और एक्सटेंसिव डैमेज ऑफ प्रॉपर्टी। मतलब फ्रेंड्स इमरजेंसी एक सडन और अनएक्सपेक्टेड स्थिति है जिसके पास गंभीर चोट, जीवन की हानि और प्रॉपर्टी की व्यापक, व्यापक मतलब बड़े लेवल पर क्षति करने की क्षमता होती है। फ्रेंड्स इसे दूसरे शब्दों में कह सकते हैं, ऐसा कोई भी स्थिति जो अचानक हो जाए, चाहे उससे आदमी के जान का नुकसान हो या प्रॉपर्टी का नुकसान हो, उसे इमरजेंसी कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, किसी एक आदमी को अटैक आए तो उसे हम इमरजेंसी ही बोलते हैं, या एक साथ बीस आदमी छत के नीचे दब जाए उसे भी हम इमरजेंसी ही बोलते हैं। आइए फ्रेंड्स इसके कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं, जैसे कि कोलैप्स ऑफ बिल्डिंग, बिल्डिंग का ढह जाना, फायर, आग लग जाना, अर्थक्वेक, भूकंप आना, इट्स एक्स्ट्रा। फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है types of emergency, इमरजेंसी के प्रकार। फ्रेंड्स इमरजेंसी दो प्रकार के होते हैं, पहला ऑन साइट इमरजेंसी, दूसरा ऑफ साइट इमरजेंसी। आइए फ्रेंड्स देखते हैं ऑन साइट इमरजेंसी क्या है। On site emergency, if an accident और incident takes place in a factory and its effects are confined to the factory premises, it is called on site emergency. यदि किसी फैक्ट्री में कोई दुर्घटना या घटना होती है और इसका प्रभाव फैक्ट्री के परिसर तक ही सीमित होता है तो इसे ऑन साइट इमरजेंसी कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, फैक्ट्री के परिसर मतलब फैक्ट्री का पूरा भाग, जितने दूर में फैक्ट्री फैली हो, और यह इमरजेंसी केवल फैक्ट्री के ही वर्कर्स और प्रॉपर्टी को प्रभावित करता है। फ्रेंड्स एक सेंटेंस में कहें तो इस इमरजेंसी से केवल फैक्ट्री के अंदर की चीज़ें ही प्रभावित होती है। फ्रेंड्स इसके कुछ एग्जांपल्स देखते हैं, जैसे कि फैक्ट्री के अंदर किसी बिल्डिंग का कोलैप्स मतलब गिर जाना, फैक्ट्री के किसी मशीन का टूट जाना, ये सब इसके एग्जाम्पल्स हो सकते हैं। आइए फ्रेंड्स देखते हैं ऑफ साइट इमरजेंसी।
If an accident or incident affects persons or properties both inside and outside the factory, it is called off site emergency. यानी कि यदि कोई दुर्घटना या घटना फैक्ट्री के अंदर और बाहर दोनों जगह के व्यक्तियों और संपत्तियों को प्रभावित करती है तो इसे ऑफ साइट इमरजेंसी कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसमें एक्सीडेंट और इंसिडेंट फैक्ट्री के बाहर ही होते हैं, बट ये फैक्ट्री के किसी गलती के कारण ही होते हैं, इसलिए इससे फैक्ट्री के अंदर और बाहर दोनों जगह के लोग और संपत्ति प्रभावित होते हैं। फ्रेंड्स, इसके कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे कि मान लीजिए कंपनी में लगे एक बड़े टैंक से गैस या तेल या कोई ज्वलनशील पदार्थ लीक होकर फैक्ट्री के बाहर या किसी शहर में फैल गया और इससे लोग मरने लगे, संपत्ति का नुकसान होने लगा, तो यह ऑफ साइट इमरजेंसी होगा। यह इमरजेंसी फैक्ट्री से कंट्रोल नहीं हो सकेगा या फैक्ट्री से कंट्रोल नहीं कर पाएगा, फैक्ट्री के इमरजेंसी कंट्रोलर इसे कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। इसके लिए बाहर से इमरजेंसी कंट्रोल टीम को बुलाना पड़ेगा। बट वहीं ऑन साइट इमरजेंसी में फैक्ट्री के इमरजेंसी टीम ही कंट्रोल कर लेती है। तो फ्रेंड्स, आप अच्छे से समझ गए होंगे ऑन साइट इमरजेंसी और ऑफ साइट इमरजेंसी क्या है। आइए फ्रेंड्स देखते हैं अपना अगला और आखिरी question, what is emergency planning. Friends, हमने अभी देखा है इमरजेंसी, इमरजेंसी मतलब आपातकाल, और प्लानिंग मतलब क्या? प्लानिंग मतलब किसी चीज़ का प्लान करना। तो इसका सिंपल सा डेफिनेशन है फ्रेंड्स, एन इमरजेंसी प्लान और planning is a specific procedure that handles sudden और अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन। मतलब कि फ्रेंड्स, इमरजेंसी प्लानिंग एक विशेष प्रक्रिया है जो सडन और अनएक्सपेक्टेड स्थिति को हैंडल मतलब संभालती है। यानी कि फ्रेंड्स, इमरजेंसी प्लानिंग एक्सीडेंट और इंसिडेंट के प्रभाव से हमें और हमारे संपत्ति को बचाता है या इसके प्रभाव को कम करता है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। आगे के वीडियो यानी इसके part-2 में पढ़ेंगे इमरजेंसी प्लानिंग के उद्देश्य क्या होते हैं, इसमें मेन एलिमेंट्स क्या होते हैं, इट्स एक्स्ट्रा। हाँ फ्रेंड्स, मैंने आपसे वादा किया था safety and fire course को शुरू से लाइन बाय लाइन पढ़ाने का। तो फ्रेंड्स, मैंने एक प्लेलिस्ट तैयार किया है, आप यहाँ अभी तक हुए DFS 1 के सभी चैप्टर्स मतलब यूनिट को देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो जाएं और सभी वीडियो को ज़रूर देख लें, और वीडियो पसंद आए तो कमेंट्स करना ना भूलें फ्रेंड्स। बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में।